तीचर बनने के लिए गौवर्मेंट टीचर बनने के लिए 12 के बाद क्या करें दोस्तों अगर आपकी भी मन में ये सवाल है तो आज की वीडियो में लोग इसी बारे में जानेंगे अप इस वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखेगा मेरा नम है आयूस और आप देखे रहे आपको अच्छा टाइम मिल जाते है खुद के लिए भी जिसमें आप कुछ अलग कर सकते हैं अपने लिए टाइम निकाल सकते हैं आगे पढ़ाई कर सकते हैं तो कहने का मतलब है कि बहुत अच्छा करियर ऑप्शन होता है तो आईए जानते हैं कि इसका प्रोसिस क्या है क् अगर आप क्लाश 12 पास किये हैं या फिर करने वाले हैं तो उसके बाद क्या करना पड़ेगा इस बारे में जानते हैं क्लाश 12 पास करने के बाद आपको सबसे पहले तो बीएट करने पड़ेगी बीए यानी की बैचलर ऑफ एजुकेशन दोस्तों ये एक डिगरी को से उनका इंट्रेस्ट हो उससे रिलेटेट सबसे पहले वो अपनी डिगरी कंप्लीट कर लेते हैं निकि ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको बीएट भी करना होगा जी हां अगर आप टीचिंग फिल्म में जान ला सकते हैं बीएट करने के बाद जबकि आप डियालेट करते हैं तो यह प्रायमरी एश्टब्यान को पढ़ाने के लिए होता हैं तो मान कैंचलते हैं कि अ कि अब फर्यूएशन कंप्लीट कर ले उसके बाद अगर आ आप अप को सफका जाते हैं टीचिंग के बार में एक बार अगर आपकी B8 complete हो गई तो उसके बाद दोस्तों आपको test qualify करना पड़ेगा टेट यानि कि teacher eligibility test ये compulsory है ये तरीके से आपके पाद certificate हो जगा कि हाँ भई आप पूरी तरीके से ready है teacher बनने के लिए टेट दो तरीके का होते है से टेट होते है और इस्टेट टेट होते है से टेट यानि कि central teacher eligibility test अगर आप सी टेट क्वालिफाई करते हैं तो पूरे इंडिया में कहीं भी teacher vacancy आते हैं तो दोस्तों आप eligible है उसमें आप apply कर सकते हैं लेकिन अगर आप state टेट apply करते हैं state means किसी भी particular state का teacher eligibility test जैसे कि यूपी वाले यूपी टेट करते हैं बिहार वाले बिहार टेट करते हैं राजस्थान टेट तो कहने का मतलब है कि एक particular state के लिए eligibility होती है तो अगर आप वो करते हैं तो आप उसी particular state में जब teacher की vacancy आएगी तब दोस्तों आप उसमें eligible है आप उ उसमें eligible है आप उसे apply कर सकते हैं तो माल लेते हैं कि आपने इसे complete कर लिया उसके बाद दोस्तों जब भी teacher की vacancy आएगी आप उसमें apply कर सकते हैं आप उसके लिए eligible हो जाते हैं अब teacher की vacancy कई तरह होती है कई बार merit basis पे होती है तो बहुत बार exams होते है उसमें तो depend करते है कि इस तरीके से उनका selection process है इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सबसे पहले तो आप अच्छी तरीके से पढ़ाई करें बीएड अच्छी तरीके से complete करें उसके बाद दोस्तों सी टेट आफिक टेट आपको qualify करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यह सब कुछ कर लेन अगर आपका selection हो जाता है तो दोस्तों आप एक government teacher बन सकते हैं एक चीज़ आपको द्यान रखनी है कि अगर आप graduation के बाद बीएड करते हैं तो दोस्तों TGT teacher बनते हैं यानि कि आप class 10 तक के student को पढ़ा सकते हैं लेकिन अगर आपने अपनी PG complete कर लिए यानि अपने MA कर लि कि कौन से subject से करें क्या करना चाहिए तो देखो गईच आपका जिस subject में interest होगा obvious सी बात है आप वही subject तो आगे student को पढ़ा होगे तो यह totally depend करते हैं आपके उपर कि आपका interest की subject में है अब बहुत सरे student को salary के बारे में जानकारी चाहिए होगी तो मैं आपको एक average idea दे देता है तो जो अपकी salary average होती है 45-50,000 रुपे हो सकती है यह थोड़ा सा कम ज्यादा भी हो सकते है लेकिन मैंने आपको एक अनुमान बताया और जैसे जैसे अब job करते जाएंगे आपकी salary कुछ है ना कुछ बढ़ती जाती है तो starting salary आप इतनी मान के चल सकते हैं तो उमीद करते ह दोस्तों कि अब आपको पता चल गया होगा कि class 12 के बाद teacher कैसे बने लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो दोस्तों comment करके बताए अगर आप exam pattern के बारे में जानना चाहते कि क्या exam pattern होते किस तरीके के सवाल आते हैं तो आप comment box में exam pattern लिखे इसके उपर मैं औ और पूरे detail में आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिससे आपके और भी सारे dots दूर हो जाएंगे अगर आप कोई वीडियो पसंद आई वीडियो को like कर दीजे चैनल को जरूर से subscribe करके bell icon प्रेस कर दीजे आप सभीने इस वीडियो को देखा आपका बहुत बहुत धन्यव करनाओ फिरू जरूरा हो भीडियो को जरूरा दीज वीडियो